सोलन चेहर पाड़ों के पीछ बसा खुब सज़त चेहर है हर साल मौनसुन में भारी भारी चोड़ लगादार लाइन साइड होते हैं जिससे जान माल के काफी ठानी होते हैं कहीं जमीन की सगी तो गहीं घर गिर गए वज़ा से रफिक घर बनाने के लिए जम्मेडों काता तो सब्सक्राइब के लिए जचान के लाइन से रफिक होने पर दकरपाली कारने कोई निजसे हम लगों का भी दशात के सांदा करना पड़ रहा है आज कर से इसे मालनी हो रहा क्योंकि जो लोकल रेता है उसके बीच में मिट्टी आ रही है बजरी के बीच में भी कंपलेंड आ रही है क्योंकि लोकल बजरी आ रही है मिट्टी वाली जिसके बीच मिट्टी है तो अगर ऐसी जो कारण होते है तो उससे क्या चुद होती है उस इतने सालों में पहली बार सुर्च को नुक्सान हुआ है तो आप इसे जिम्मेदार की से मानते हैं और क्यों? अगर आपके साथ कोई हासा हो जाए तो कितना मुआफ़ा मिलता है गौर्मेंट से या हाउस ऑनर की तरफ से अगर नहीं मिलता तो क्यों नहीं मिलता है? देखो जी मालिकों की तरस से तो कुछ भी नहीं मालिकों की तरस से मिलता है, आपके तरह से इसको मौपवजा मिलना काका जाए यप हो जाए? वह सरह सरकार के तरस साब किसा कस आता जाता देने का बालता किया गया है? अब देखो, कहा तो उन्होंने बहुत कुछ था अब अभी तक तो कुछ नहीं मिला है, प्लस अभी शायद गव गया लगाने के लिए परमिस्टी आवा है, उन्होंने जो ही मीचे कतिम हुई है, वो दंगा लगा कर देंगे। नगरपाली का विभाग अपनी गाइडलाइन्स को सक्ती से लागो करवाए, आप भी इस नमबर पर कॉल करके सुलन वास्यों के मदद कर सकते हैं, नगरपाली का अध्यक्ष शिरी कुलराकेश्पन 94181-96048, समास्ति परदेश के सुलन जीले से मैं अवधिश नेगी इंडिय अन्होट के दिया